वो किसी और की बुराई कर रहे हैं आपके सामने, तो वो आपकी भी बुराई करेंगे किसी और के सामने। अच्छा दोस्त वही है जो पीठ पीछे भी आपकी तारीफ करे, जब आप नहीं सुन रहे तब भी वो आपकी तारीफ करे तो ही वो आपका अच्छा दोस्त है। मैनेजमेंट ने मुझसे प्यार से दो शब्द क्या बोले, मैं तो भावनाओं में बह गया और सब कुछ बक दिया, सब कुछ बोल दिया। क्योंकि आप लोगों के बारे में बुरा बोलोगे, लोग आपके बारे में बुरा बोलेंगे, अच्छा लगेगा। जब हम किसी से अपने बारे में बुरा नहीं सुन सकते तो किसी के बारे में बुरा बोलना ही क्यों। हेलो दोस्तों, again welcome back to my channel. आज का जो टॉपिक है ना वो है ऑफिस पॉलिटिक्स के बारे में, नेविगेटिंग ऑफिस पॉलिटिक्स मैं इसको बोलना चाहूँगा, बिकॉज मैं आपको नेविगेट करना भी सिखाऊंगा, सिर्फ ऑफिस पॉलिटिक्स के बारे में बात करके ही नहीं चलेंगे। सबसे पहले ना ऑफिस पॉलिटिक्स होती है, हर ऑफिस के अंदर होती है, छोटा ऑफिस हो बड़ा ऑफिस हो, ऑफिस पॉलिटिक्स आपको हर जगह मिलेगी। तो सबसे पहले तो ना आप एक्नॉलेज करोगे यस ऑफिस पॉलिटिक्स होती है, आपके ऑफिस में भी हो रही है। अगर आप एक्नॉलेज नहीं कर रहे तो आइडेंटिफाई करने की कोशिश करो क्या आपके ऑफिस में पॉलिटिक्स हो रही है। अब ऑफिस पॉलिटिक्स होती क्या है इसके बारे में थोड़ा समझ ले। ऑफिस पॉलिटिक्स का मतलब होता है कि अपनी पावर को यूज करके, अब किसी के पास किसी भी टाइप से पावर है, चाहे वो इन्फ्लुएंस करने की पावर हो चाहे डिसीजन मेकिंग की पावर हो, अगर कोई अपनी पावर को यूज करके सामने वाले को कुछ बुरा कर रहा है उसके लिए, तो इसको हम ऑफिस पॉलिटिक्स बोलते हैं। या फिर सामने वाले का बुरा नहीं, मेन पर्पस जो होता है ना ऑफिस पॉलिटिक्स का, अपने आप को फायदा पहुंचाना होता है। आपके ऑफिस में ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो अपने पावर को, डिसीजन मेकिंग पावर को या इन्फ्लुएंस की पावर को यूज करके अपना कुछ पर्सनल गेन निकालेंगे, जिसके वजह से मोस्ट ऑफ द केसेस में सामने वाले को नुकसान होता है। अपनी जॉब बचाने के लिए सामने वाले की जॉब को स्टेक पे लगा देना इज ऑल्सो ऑफिस पॉलिटिक्स. अपनी इमेज, अपनी रेपुटेशन को बढ़ाने के लिए सामने वाले की रेपुटेशन को बिल्कुल काट देना is also office politics. Office politics के अंदर इवन क्या होता है, मेरी किसी से दुश्मनी है, मैं उसकी इमेज को ना, मेरे को कुछ से पर्सनल गेन नहीं हो रहा, बट अपने मेंटल सेटिस्फैक्शन के लिए भी मैं सामने वाले की वो हरकत कर दूंगा, वो हालत कर दूंगा कि वो जॉब छोड़ने में मजबूर हो जाए या उसकी इमेज ना बिल्कुल टूट जाए ऑफिस के अंदर। इसको भी ऑफिस पॉलिटिक्स बोलते हैं। ऐसा आपके ऑफिस के अंदर अक्सर होता है, इसको डील करना पड़ेगा। ऑफिस पॉलिटिक्स ना बहुत गंदी चीज़ है। सबसे पहले तो मैं आपको ये समझाने की कोशिश करूंगा कि ऑफिस पॉलिटिक्स में मत घुसो, जितना हो सकता है दूरी बना के रखो ऑफिस पॉलिटिक्स से। आप जितना इसमें घुसोगे ये दलदल की तरह, आप ऑफिस पॉलिटिक्स में घुसोगे आप धंसते ही चले जाओगे। इसलिए ऑफिस पॉलिटिक्स से बचना, उसको नेविगेट करना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए जो सबसे पहली चीज़ हमने अभी समझी ना, वो यही थी कि पहले तो इन्वॉल्व मत हो अनटिल एंड अनलेस वो आपको डायरेक्टली हिट कर रहा है। अगर किसी कोई और पर्सन जो है ना वो ऑफिस पॉलिटिक्स प्ले कर रहा है और उसके वजह से आपकी लाइफ में कुछ नेगेटिव इंपैक्ट आएगा डायरेक्टली, तो ही इन्वॉल्व होना, अदरवाइज Office Politics से बिल्कुल दूर रहना, मत होना इसके अंदर इन्वॉल्व। दलदल है, फंसते ही चले जाओगे, बाहर निकलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। एट द एंड आपके पास सिर्फ एक ऑप्शन बचेगा, जॉब छोड़ के जाना। और मैं मानता हूँ कि आप ये नहीं चाहते कि मैं हमेशा अपनी जॉब छोड़ के जाऊँ, इसलिए Office Politics को समझो और उसको नेविगेट करने की कोशिश करो। अब नेविगेट करना कैसे है, अभी तो हमने समझाना कि उसमें इन्वॉल्व भी नहीं होना, बट अगर कोई चीज़ मेरे को डायरेक्टली हिट कर रही है तो मेरे को थोड़ा बहुत इन्वॉल्व होना पड़ेगा, बट वो बहुत ध्यान से होना पड़ेगा। उसी के बारे में बात करके चलते हैं कि आपको कैसे नेविगेट करना है। जब भी हमें किसी भी चीज़ को समझना होता है ना, तो सबसे पहले हमें पता है क्या करना होता है, ऑब्जर्व करना होता है, सुनना होता है। So first step is observe and listen. सबसे पहले ऑफिस के अंदर समझो कि हो क्या रहा है, कौन-कौन लोग हैं जो Office Politics को प्ले कर रहे हैं, कौन-कौन लोग हैं जिनके पास कुछ पावर है इन्फ्लुएंस करने की, मैनिपुलेट करने की, डिसीजन लेने की, और कौन लोग किसको नेगेटिवली इफेक्ट कर रहे हैं। ये ऑब्जर्व करो। लोग जो बातें कर रहे हैं ऑफिस के बारे में, आपके बारे में, मैनेजमेंट के बारे में, जूनियर्स के बारे में, उन बातों को समझो कि कौन क्या बोल रहा है, किसका परसेप्शन कैसा है उन चीज़ों को लेके, यानी कि कोई नेगेटिव बात कर रहा है या कोई पॉजिटिव बात कर रहा है, उससे आपको उस पर्सन का नेचर समझ आएगा। तो जो लोग ऑफिस के अंदर अक्सर नेगेटिव बातें कर रहे हैं उन लोगों से तो दूरी, वो किसी और की बुराई कर रहे हैं आपके सामने तो वो आपकी भी बुराई करेंगे किसी और के सामने, ये बिल्कुल फैक्ट है। तो इसलिए ऐसे लोगों से ना दूरी बना के रखना जो लोगों की बुराई के अंदर इन्वॉल्व होते हैं, बहुत दूरी बना दो उन लोगों से, उनके पास मत जाओ, उनसे बातें मत करो, उनसे कुछ बात करनी पड़ रही है तो काम से काम रखो, बहुत ज़्यादा डिस्कशंस में इन्वॉल्व मत होना उन लोगों के साथ। उसके बाद अगली चीज़ समझते हैं और क्या कर सकते हैं हम। दूसरा है यार जेन्युइन ना, आपको ना क्या करना है, लोगों से दोस्ती बनानी है। अब ऑफिस के अंदर ना आपके बहुत सारे दोस्त हो सकते हैं, लेकिन उनमें से जो अच्छे दोस्त हैं, जो दिल से आपके लिए अच्छा सोचते हैं, वो बहुत कम होते हैं। मेरे पास भी, मेरे पास ऑफिस के अंदर कुछ दोस्त हैं जो मेरे लिए हमेशा बहुत अच्छा सोचते हैं, हमेशा मेरी हेल्प करते हैं। देखो यार, अच्छा दोस्त वही है जो पीठ पीछे भी आपकी तारीफ करे, जब आप नहीं सुन रहे तब भी वो आपकी तारीफ करे तो ही वो आपका अच्छा दोस्त है। लेकिन अगर कुछ ऐसे लोग हैं जो मेरे सामने तो मेरी तारीफ कर रहे हैं और पलटते के साथ ही मेरी बुराइयाँ शुरू, ये तो ये है, इसमें दिक्कत है, वो दिक्कत है, ये दिक्कत है, वो दिक्कत है, ऐसे लोगों से दूर रखना है। तो ऐसे लोगों को पहचानने की कोशिश करो कि कौन लोग हैं जो आपके पीठ पीछे भी आपकी तारीफ करें, वो आपके दोस्त हैं। तो ऐसे और दोस्त बनाने की कोशिश करो, आपके जितने ज़्यादा दोस्त होंगे ऑफिस के अंदर उतना आपके लिए अच्छा होगा, because दोस्त जो होते हैं ना वो हमेशा काम आते हैं। मैं इसलिए दोस्त बनाने को नहीं कह रहा कि उनसे काम निकलवाना है, मैं इसलिए दोस्त बनाने को कह रहा हूँ क्योंकि अगर दोस्त होंगे तो आपको वहाँ पे रहना भी अच्छा लगेगा, आप पॉजिटिव फील करोगे, पॉजिटिव फील करोगे तो आपका जो एनवायरनमेंट पॉजिटिव होगा ना, उससे आपका जो काम है वो भी फोकस होगा और, और अच्छे तरीके से होगा। आपको कुछ हेल्प की जरूरत पड़ेगी वो आपकी हेल्प भी कर देंगे। गिव एंड टेक चलता है यहाँ पे, सिर्फ टेक एंड टेक नहीं चलता। दोस्ती अगर अच्छी बनानी है तो आपको भी उनकी हेल्प करनी पड़ेगी और उनकी हेल्प भी आपको मिल जाएगी, तो उसमें बुराई क्या है, ये तो अच्छी बात है। बट हमेशा शुरुआत ये करनी है कि आपको लोगों की हेल्प करनी है, उनमें से जो लोग अच्छे होंगे वो वापस में आपकी हेल्प करेंगे और उनके साथ आपका कनेक्शन एक दोस्ती बन जाएगी। आप दोस्ती तो बना रहे हो, इसके अंदर भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप कहोगे काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट है। हाँ भाई, ये पूरा टॉपिक ही इंपॉर्टेंट है, हमारी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है Office Politics का टॉपिक। इसलिए आगे समझते हैं। दोस्ती तो बनाई, लेकिन दोस्ती जेन्युइन बना, किसी से मतलब के लिए दोस्ती मत करना, क्योंकि अगर आप किसी से मतलब के लिए दोस्ती करोगे तो जिस दिन आपका मतलब निकल जाएगा आप उसे दोस्ती खत्म करोगे और सामने वाले को उस दिन ये समझ आ जाएगा कि इसने मेरे को यूज़ किया। और जब किसी इंसान को लगता है ना कि उसको यूज़ किया गया है, वो बहुत ज़्यादा ऑब्सेसिव हो जाता है उस चीज़ से, उसको बहुत बुरा लगने लग जाता है और वो कुछ ऐसा स्टेप भी ले सकता है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। इसलिए लोगों के साथ जो कनेक्शंस बना रहे हो, दोस्ती बना रहे हो, मतलब के लिए मत बनाना, जेन्युइन कनेक्शंस बताओ। जो लोग आपको लगता है ना कि अच्छे हैं, नेचर के अच्छे हैं, काम में अच्छे हैं, उनके साथ दोस्ती बनाओ, उनके काम को अप्रिशिएट करो। That means आपको सिर्फ टेक के बारे में नहीं सोचना, आपको गिव एंड टेक दोनों सोचना है। यानी कि आप पहले गिव, आप सामने वाले को ना कुछ वैल्यू दो, कुछ हेल्प दो, उसको उसके अच्छे काम को पॉजिटिवली अप्रिशिएट करो। अपने फ़ायदे के लिए दोस्ती को मत बनाना। अगर आप किसी से अपने फ़ायदे के लिए दोस्ती कर रहे हो तो वो लॉन्ग रन में आपको ना बहुत नुकसान दे सकती है। इसलिए सोच समझ के दोस्ती बनाना, दोस्ती कर रहे हो जेन्युइन कनेक्शंस ही बनाना। कोशिश करो जो दोस्त है जेन्युइन हो। क्यों आप अपने आप को ऐसा बुरा बना दो कि आप लोगों से सिर्फ अपना फ़ायदा उठाओ? क्योंकि अगर आप लोगों से सिर्फ अपना फ़ायदा उठाओगे तो लोगों को धीरे धीरे समझ आ जाएगा कि आपका नेचर ये है, और थोड़े टाइम बाद वो आपसे कटना शुरू हो जाएंगे, आपसे बात नहीं करेंगे। आप जहाँ खड़े होगे वो कहीं और मूव होने लग जाएंगे, आपके पास खड़ा होना पसंद नहीं करेंगे। आप लोगों के पास जाओगे वो आपसे दूर भागना शुरू कर देंगे, वो आपसे कुछ डिस्कशन ही नहीं करेंगे। आप किसी से कुछ बात करोगे वो सोचेंगे कि यार इससे कोई डिस्कस करूंगा तो बेकार है, ये तो अपना फ़ायदा निकालेगा या फिर ये मेरे को कुछ नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए लोग आपसे कटना शुरू हो जाएंगे। और वो एक लोनलीनेस की जो फीलिंग होगी ना आपको ऑफिस के अंदर, वो आपको ना सर्वाइव करने में बहुत मुश्किल होने वाली है। इसीलिए जेन्युइन कनेक्शंस बनाना, जेन्युइन दोस्त बनाना। जैसा कि हमने समझा कि आपको ना बहुत ज़्यादा Office Politics में इन्वॉल्व नहीं होना है अनटिल अनलेस वो डायरेक्टली आपके आपसे रिलेट कर रही है। आप Office Politics से दूर रहना। अगर कोई आपसे ऑफिस की गॉसिप्स कर रहा है तो उस केस में ना हमें मज़ा तो आने लगता है, अरे वाह गॉसिप मिली, हम भी कुछ गॉसिप कर देते हैं, हम भी कुछ बोल देते हैं। तो उस केस में ना खुद को समझाना बहुत मुश्किल होता है। अगर कोई आपके सामने आके किसी की बुराई कर रहा है तो कोशिश करो आप सिर्फ सुनो, अपने ओपिनियंस वहाँ पे मत दो, क्योंकि कोई बेनिफिट नहीं है ओपिनियन देने का। आपने जैसे ही ओपिनियन दिया, अब आपने जो ओपिनियन दिया हो सकता है वो किसी और के सामने बता दिया जाए कि इसने तो ऐसा ओपिनियन दिया था भाई। तो इसलिए ना Office Politics जब भी चल रही है, कोई गॉसिप करने आपके पास आ रहा है तो गॉसिप को सुन लो, चाहे पहले तो देखो सुना मत करो, सबसे पहले तो मना ही कर दिया करो कि यार नहीं किसी की बुराई करना है तो रहने दे यार, कुछ काम की बात कर रहा है तो बता, कुछ अच्छी बातें कर रहा है तो बता, कुछ पॉजिटिव चीज़ें कर रहा है तो बता, बट अगर किसी की बुराई कर रहा है, गॉसिप कर रहा है तो यार मत कर, मना कर दो। लेकिन अगर फिर भी आप मना नहीं कर पाते तो एटलीस्ट खुद तो उस गॉसिप के अंदर इन्वॉल्व मत ही होना।
अगर कोई आपसे गॉसिप कर रहा है तो जस्ट स्टे साइलेंट, लिसन करो, सुनो उसकी बातों को कि वो क्या बोल रहा है, बट अपना कोई भी इनपुट उसके अंदर मत देना आप लोग। और अगर ओपिनियन देना भी पड़ रहा है, कभी-कभी क्या होता है, जो हमारा सीनियर मैनेजमेंट है वो आके हमसे ओपिनियन माँगता है कि भाई बताओ वो कैसा है, तो यार प्रोफेशनल ओपिनियन देना, पर्सनल ओपिनियन मत देना। आप प्रोफेशनली देखो कि वो इंसान काम करने में कैसा है, उसकी क्या अच्छी चीज़ें हैं, कोशिश करो उसकी अच्छी चीज़ों को बताने का, अपना पर्सनल खुंदस मत निकालने बैठ जाओ या उसकी बहुत ज़्यादा बुराइयाँ मत करने बैठ जाना। कोशिश करना जो आपका आंसर है वो थोड़ा प्रोफेशनली ड्राफ्टेड आंसर हो, भावनाओं में मत बह जाना। मैनेजमेंट ने मुझसे प्यार से दो शब्द क्या बोले, मैं तो भावनाओं में बह गया और सब कुछ बक दिया, सब कुछ बोल दिया। ऐसा आपको नहीं करना यार, प्रोफेशनली ड्राफ्टेड आंसर ही देना है अगर आपको किसी के बारे में कुछ कमेंट या कुछ बोलना भी पड़े तो, क्योंकि आप लोगों के बारे में बुरा बोलोगे, लोग आपके बारे में बुरा बोलेंगे, अच्छा लगेगा? जब हम किसी से अपने बारे में बुरा नहीं सुन सकते तो किसी के बारे में बुरा बोलना ही क्यों है? अपने काम करो, अपने काम को इतना अच्छा बनाओ कि आपकी जो वैल्यू है वो काम के लिए हो। अपने लीडरशिप क्वालिटी को इतना निखार दो कि लोग ये देखें कि यार ये बंदा ना मैनेज बहुत अच्छा करता है। तो अपनी क्वालिटीज़ को, अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करो इंस्टेड ऑफ दूसरे को गिराने की। बहुत पुरानी मैंने ना एक स्टोरी पढ़ी, स्टोरी थी या पता नहीं कहावत थी या फिर कोई छोटा सा एग्जाम्पल था, जो भी ना समझने की कोशिश करते हैं। किसी देखो क्या होता है, आपको ना अपनी लाइन, दो लोग हैं, दो लाइन है वहाँ पे, आपको अपनी लाइन बड़ी करनी है तो उसके साथ दो तरीके होते हैं, या तो अपनी लाइन को और आगे तक खींच दो या दूसरे वाले की लाइन को थोड़ा सा मिटा दो। अब अपनी लाइन को खींचने के लिए ना एक्स्ट्रा एफर्ट डालना पड़ता है जो बहुत मुश्किल होता है। तो लोग अक्सर क्या करते हैं, दूसरे की लाइन को छोटा करना शुरू करते हैं। भाई दूसरे की लाइन को छोटा नहीं करना, आप अपनी स्किल पे वर्क करो। अब वो स्किल आपकी नॉलेज हो, जिस चीज़ के लिए आप काम कर रहे हो, आप सेल्समैन हो, आप फाइनेंस की जॉब कर रहे हो, आप आईटी इंजीनियर हो, जिस भी फील्ड में आप काम कर रहे हो, अपनी स्किल को बहुत ज़्यादा डेवलप कर दो कि वहाँ से आपकी जो वैल्यू है वो क्रिएट होनी शुरू हो जाए कंपनी की नज़र में। यानी कि अपनी लाइन को बड़ा करो, दूसरों की लाइन को छोटा, यानी कि बुराई आकर के दूसरे को मत गिराओ यार, अपनी रेस तेज भागो ना, क्यों दूसरे को अड़ंगी देके गिराना है। मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ, ये स्टोरी संदीप महेश्वरी ने भी सुनाई हुई थी, तो मैं एक बार दोबारा से रिफ्रेश करता हूँ इसको। एक गाँव था, गाँव के अंदर ना शाम के टाइम लाइट चली जाती थी। अब जब लाइट चली जाती थी तो पूरे गाँव वाले शांत होके अपना बैठ जाते थे, सो जाते थे टाइम से, टाइम से खाना खा लेते थे, कोई दिक्कत नहीं थी किसी को भी, सब आराम से शाम को लाइट गई, अंधेरा हुआ, सो गए। गांव के अंदर एक ना समझदार इंसान आया, उसने सोचा यार कुछ तो करना चाहिए। उसने थोड़ा सा एनालाइज किया तो उसको पता चला कि दूर शहर में ना एक लालटेन मिलती। वो आदमी जाके लालटेन लेके आ गया, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं थी। अब जैसे ही रात को लाइट गई, उस आदमी ने अपनी लालटेन जला दी। अब पूरे गांव के लोग तो सो रहे हैं और वो जाग रहा है, अपने काम कर रहा है, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहा है या थोड़ा पढ़ रहा है।
अब ये दो तीन दिन हुआ तो गांव के लोगों को धीरे धीरे पता चलने लगा, लाइट दिखने लगी, कह रहे अरे वाह यहाँ तो लाइट आ रही है, तो कभी भी ज़िंदगी जी रहे हैं, हम तो सोने जा रहे हैं। अब लोगों के बीच में गॉसिप्स होनी शुरू हो गई कि यार ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, उसके लाइफ में तो ऐसा हो रहा है, उसके तो बढ़िया चल रहा है, वो तो लालटेन खरीद के लिए आया। अब यार इसके लिए ना लोगों के पास दो ही ऑप्शन बचे। लोगों को जलन होने लगी, अक्सर होता है यार, आप आगे बढ़ते हो तो लोगों को जलन होती ही होती है। तो लोगों ने क्या किया, अब लोगों के पास ना दो ऑप्शन थे, या तो वो भी जाएं गाँव में, गाँव से निकल के, सॉरी वो गांव से निकल के शहर जाएं और अपने लिए लालटेन खरीद के लिए आए और वो भी ऐसी ज़िंदगी जी। ये था एक ऑप्शन, और ये मुश्किल है, हर कोई शहर जाके लालटेन लाएगा, पैसा खर्च होगा, जाने आने में ट्रैवलिंग का पैसा खर्च होगा, डेली उसमें पेट्रोल डालना है या फिर मिट्टी का तेल डालना है और उसको जलाना है, तो यानी कि वो प्रॉब्लम वाला सिचुएशन है। तो लोगों के पास दूसरा ऑप्शन क्या था, उसकी लालटेन को बुझा दो। तो लोगों ने क्या किया, लालटेन लेने नहीं गए, उसकी लालटेन को लेके तोड़ दिया, कहा अब सब बराबर है, बस लोगों के मन में शांति पड़ गई, कलेजे को ठंडक पड़ गई जिसको हम बोलते हैं। तो लोगों ने ये किया। अक्सर लाइफ में यही होता है, लोग आपको गिराने की कोशिश करेंगे अगर आप किसी से आगे बढ़ोगे। आपको संभलना है, आपको देखना है कि आप जब भी आगे बढ़ रहे हो तो किसी को ना ये फील मत होने देना, किसी को चिढ़ाना मत कि यार मैं तो आगे बढ़ गया, मेरा तो प्रमोशन हो गया, मेरी सैलरी बढ़ गई, तेरी नहीं बढ़ी। इस चीज़ में कभी भी मत जाना। If you got promotion just because you have done something incredible, तभी आपको प्रमोशन मिला है, आपने कुछ अच्छा किया है, बट उसको ऐसे मत जताना जिसको नहीं मिला उसको सच में बहुत बुरा लगेगा, क्योंकि एफर्ट तो हर कोई डाल रहा है ना, आप थोड़ा ज़्यादा डाल रहे थे तो सामने वाले को चिढ़ाना नहीं है, सामने वाले को गिल्ट फील नहीं कराना है, सामने वाले को डाउन फील नहीं कराना है कि मैं तो आगे निकल गया तू पीछे रह गया। हमेशा सबको साथ लेके चलना है। यही एक बेटर पॉइंट है, एक बेटर लीडरशिप का पॉइंट है। इसलिए Office Politics को समझना पड़ेगा और अपने आप को, अपने स्किल को बेटर करना पड़ेगा। साथ में अपने एथिक्स को, जो मॉरल एथिक्स है, उनको नहीं भूलना, उनको साथ लेके चलोगे, प्रोफेशनल वे से बिहेव करोगे, आप Office Politics के अंदर नहीं फंसोगे और अपने ऑफिस की करियर में, अपनी जर्नी में आगे बढ़ोगे। बस यही था आज के टॉपिक पे। अगर आपको मेरी वीडियो सच में हेल्पफुल लग रही है, लग रहा है कि मैं कुछ बहुत वैल्यूएबल आपको दे रहा हूँ, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, मेरी वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों को जिनको आपको लगता है कि मेरी वीडियो देखनी चाहिए लाइफ में ग्रो करने के लिए, उनको शेयर कर देना। बस इससे मेरे को बड़ा motivation मिलता है जब मेरे व्यूज़ बढ़ते हैं, तो मेरे को और हेल्प मिलती है रिसर्च करने के लिए, ताकि मैं और रिसर्च करूं और बेटर से बेटर कंटेंट आप लोगों के लिए लेके आऊं, ताकि आप भी लाइफ में ग्रो करें। मैं लाइफ में ग्रो करने के लिए बहुत कुछ कर रहा हूँ, बहुत रिसर्च कर रहा हूँ और वही सब कुछ मैं आपके साथ भी शेयर कर रहा हूँ, ताकि हर कोई लाइफ में ग्रो करता रहे, शाइन करता रहे। तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो आएगी हमारी जल्दी। नेक्स्ट वीडियो के लिए स्टे ट्यून, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है। Keep growing, keep shining.